Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, Subramanian Swamy ने अपने ट्वीट में कहा था कि नीट व जेई postpone के लिए उन्होंने एचआरडी मिनिस्टर को कहा है और एचआरडी मिनिस्टर ने इमरजेंसी मीटिंग बुलाई है और उन्होंने पीएम श्री नरेंद्र मोदी को भी लेटर लिखा है। अभी कल जो एचआरडी मिनिस्टर ने मीटिंग बुलाई थी उसमें सिर्फ एनसीईआरटी के बारे में चर्चा हुई थी, नीट व जेई postpone के बारे में कोई चर्चा नहीं हुई। तो ये तो सब प्रोसेस चल ही रहा है। इसी बीच कल NTA ने एक नोटिस अपने वेबसाइट पर डाला है जिसमें कहा गया है कि सुप्रीम कोर्ट ने अपने ऑर्डर में कहा है कि हम जानते हैं कि महामारी की सिचुएशन है, लेकिन स्टूडेंट के करियर का भी सवाल है और शैक्षणिक सत्र को बर्बाद नहीं किया जा सकता है, ये कहना है कोर्ट का। NTA ने आगे कहा है कि एग्जाम प्रिकॉशन के साथ कंडक्ट करवाई जा रही है, इसलिए इसे postpone नहीं किया जा सकता। तो दोस्तों, कल के इस नोटिस में NTA ने क्लियर कर दिया है कि नीट व जेई postpone नहीं होगी। देखते हैं आगे क्या होता है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि इस सिचुएशन में एग्जाम देना खतरे से खाली नहीं है। आपको अपने लेकिन आपको अपने करियर का भी ध्यान रखना है, इसलिए आप स्टडी करते रहो। इंसान की लाइफ में बहुत उतार चढ़ाव आते हैं, आपको इन विषम परिस्थितियों में भी डटकर मुकाबला करना है। अब सबके मन में यही सवाल है कि NEET JEE postpone होगा या नहीं होगा। तो दोस्तों, ये कोई नहीं बता सकता, लेकिन अभी भी नीट सितंबर तेरह सितंबर को ही होने की संभावना है। अभी इसके बारे में जो भी अपडेट मिलेगा हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।